वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूँ कि अगर आप data structure and algorithm system designing, back end development and full stack development की interview की preparation कर रहे हो या course करना चाहते हो तो आपको ये मिल जाएगा, ये classes free भी हैं और कुछ paid भी हैं, तो आपको मैं बता दूँ कि यहाँ पे क्या क्या चीजे और आपको मिल जाएंगी, यहाँ पे अगरता दूँ कि जो इंडिया के best educator हैं, top educator और top product company के interview के preparation यहाँ पे आप लोगों को कराई जाती है, उसके लावा dedicated doubt clearing sessions होता है, कि आपका doubt कैसे clear हो, every three day में, उसके बाद फिर आपको, वो अलग से आपको support करते हैं, doubt clearing sessions में, उसके लावा most important and structured learning path with a course planned, design especially to help upskill and cracking interviews, ये जो course है, आपको help करेगा, आपकी skill improve करने में, आपको interview skill है, उसको improve करेगा, उसके अलावा अगर आप इसकी जो batch की detail है, वो सारी मैं आपको description में link दे दे रहा हूं, उस पे click करके आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से batch हैं, कौन-कौन से courses हैं, और अगर आप लोग जो मेरा code career 10 वो engineers की salary के बारे में, और बहुत सारे लोग को curiosity रहती है कि जानने की कि नहीं सरवताइए, software engineers कितना कमाते हैं, और software engineer बनके कितना पैसा कमा सकते हैं, तो पूरे वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे, ध्यान से देखेगा, जब software engineer की बात करते हैं, तो बहुत type की software engineer होते है एक ऐसा software engineer भी होता है, जो 5000 रुपे भी कमाता है, एक ऐसा software engineer होता है, जिसकी package 5 करोड़ी भी होती है, तो वो depend करता है skill to skill, जितनी अच्छी skill आपकी होगी, उतनी अच्छी salary industry में होगी, कोई limitation नहीं है, एक तरह से मैं कहलो कि पहले एक civil branch ऐसी होती थी engineering में, जिसमें पैसे क कि कोई limitation नहीं होती थी, कि बहुत पैसा कमाते थे, उसके बाद उस software engineering ने कहीं ने कहीं उस चीज को cross कर दिया है, और software engineer इतना पैसा कमा सकते है, एक software engineer इतना पैसा अपनी life में कमा सकता है, कि जितना कोई और branch वाला नहीं कमा सकता है, आप सुंदर पिचाई जी को ले लीजि जिनकी package करोडों में है, दो करोडों, तीन करोडों, चार करोडों, पांच करोडों की package है, तो ऐसा software industry में ही possible है, अब software industry में आपको करना क्या है, आपको किसी particular technology के बारे में सबसे पहले जानना होगा, और उस particular technology में आगे बढ़ना होगा, example जैसे मैं ले लूँ, कि अगर partner developer बनना चाहते हो, या फिर python developer बनना चाहते हो, python development का future बड़ा अच्छा है, और आने वाले टाइम में भी बहुत अच्छा scope है, application developer बनना चाहते हो, वहाँ पे भी scope बहुत अच्छा है, python developer की salary, starting salary अगर 5000, 10,000, 15,000 से start करे, पांच साल experience के बाद उस बंदे की salary लग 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 रुपय से जादे होगी, यह अगर सच में python developer है बंदा, सच में उसके अंदर talent है, सच में वह अपने आपको explore करना चाहता है, as a software engineer तो obviously उसकी salary बहुत अच्छी खासी होगी, तो यहाँ पे आप अगर हम बात करें software engineer की, तो कोई limitation नहीं है कि कितना कमा सकता है, बहुत upper circuit भी ह तो वो मैंने आपको clear कर दिया, कि जितनी अच्छा इसके लिए knowledge आपके पास होगा, उतना अच्छा आप earn कर ले जाओगे software industry में, तो software industry में मैं एक चीज़ और clear करना चाहता हूँ, कि जब आपका interest हो, तभी आप software industry में आओ, अगर आपका coding में interest नहीं है, तो please कभी मत आना, पैसा देखकर कि software industry में मत आना, कि पैसा बहुत है, हम भी चलते हैं, पता चला coding में interest ही नहीं होगा, आपको तो बहुत issue आपके लिए create हो जाएगा, और चीज़े बहुत complicated आपके लिए हो जाएगी, तो please मेरा आप लोगों से request है, कि जो लोग interested है, software industry में, coding में, वही लोग career आगे जा पाएगा, नहीं तो ऐसे लोग अगर आप ही गया है, जो interested नहीं है, तो वही वो lower circuit वाला 5,000 से 10,000 रुपए साल ले लिएंगे, नहीं तो अपर circuit में अगर interest है, तो अपर circuit में करोडों की package मिलती है, Google जैसी company, Microsoft जैसी company, Facebook, Twitter, LinkedIn, इस टाइप की जितनी भी company है, software industry से बिलाउंग करते हैं, Amazon हो गया, Flipkart हो गया, बहुत सारी ऐसी companies है, multinational companies, जो software engineers कोई जरूरत होती है, और बिना software engineer की ये company चल नहीं सकती है, तो बस वीडियो में इतना ही, और hope guys वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया हो तो like, share, comment जरूर करें, और करेंडर चैनल